हेलो एवर्यवन फादियर वेलकम बेक टू माई यूटूब चैनल सो गाइस आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इंस्टाग्राम की प्रोफाइल पिक्चर पर बॉर्डर और वेरिफाई बेच कैसे लगा है आप मेरी प्रोफाइल पिक्चर को देख सकते हो मैंने यहां पर बॉर्डर और वेरिफाई बेच लगाया हुआ है तो वह कैसे लगाया है वह मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ इससे क्या होगा आपकी इंस्टाग्राम की प्रोफाइल अच्छी बनेगी प्रोफाइल बनने वाला है तो आपको मैंने एक video में एक लिंक दे दिये उस लिंक को open करने के बाद आपको एक इंटरफेस open होगा तो मैं यहां पर अपना Google account Google Chrome Google पर वह लिंक को open करेके आपको बता देता हूं कि किस तर आपको और आपको करना है तो आपको link open करने के बाद एक interface open होगा वो आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो यहाँ पर एक interface open होगा link open करने के बाद open होगा तो आपको नीचे scroll down करना है और यहाँ पर आपको select template में कहीं सारे border दिखेगे आपको यहाँ पर सब coloring border भी दिखेगे और सब ज्यादा border वाली भी पतली border वाली भी आपको यहाँ पर coloring और यह सब अलग-अलग different type कि आपको यहाँ पर border मिल जाएगी आपको एक border को select कर लेना है तो मैं यहाँ पर एक border को select कर लेता हूँ सो यह border अच्छी लग रही है मेरेको तो मैंने इस border को select कर लिया है सो उसके बाद आपको यहाँ पर upload image में जाना है और यहाँ पर document में जाकर आपको 5 MB से कम हाँ गाइस 5 MB से कम एक picture आपको select कर लेना है तो यह आपका होगा यहाँ पर सो आपका जो image होता है वो 5 MB से कम होना चाहिए सो यहाँ पर हमारा image upload हो चुका है और border भी लग चुकी है सो आप नीचे ही जाकर यहाँ पर देख सकते हो मेरे image के उपर border लग चुकी है उसके बाद आपको यहाँ पर verify badge लगाने के लिए यहाँ पर verify badge का एक symbol दिया हुआ है उस पर click करना है tick mark करना है और आप directly कुछ करना नहीं loading हो जाएगा और आपको verify badge भी लग चुकेगा आपका जो upload किया हुआ image उस पर so मैं आपको नीचे scroll down करके बताता हूँ so guys आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे image पर border भी लग चुकी और verify भी badge लग चुका है so अब guys बात आती है इसको download कैसे करें इसको download करने की trick बहुत ही symbols है आपको यहाँ पर email id डालनी है आप आपकी जो भी आप use करना है regular में उस email id को download डालनी है और यह नीचे download का option है उस पर click कर देना है so यह directly आपके download में चला जाएगा और आपको क्या करना है Instagram की select करना है edit profile में जाकर आपको यह direct image आपकी set हो जाएगा और आपको उसके save कर देना है so guys अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आयो तो please मेरे वीडियो को like कर देना और अगर आप मेरी channel पर नहीं हो तो please subscribe कर देना मेरी channel को और हाँ guys वीडियो को share करना मत बूलना